बच्चो आज हम पढ़ेंगे विशय मराटी पार्ट कर्माक 21 परदर्शन परदर्शन यानि बच्चो नुमाईश बच्चो आपने देखा होंगा अपने शहर में भी हर साल उरस भरता है और उरस में एक नुमाईश होती है वहाँ पर बड़ो के लिए उनके इस्तेमाल की चीज़े बच्चो के लिए खिलोने होते है और सब के लिए खाने पीने की चीज़े होती है इसी तरह से बच्चो ये भी एक नुमाईश है तो चलिए अब हम पढ़ते है बच्चो की हमें इस सबख में इस नुमाईश के बारे में क्या बोला गया है, क्या बताया गया है तो चलिए अब हम सबख पढ़ना शिरू करते है ऐ काम माना, सुनू और बोलो आमचिया गावाद परदर्शन भरले होते तियात विविद वस्तु होतिया आमी संध्याकारी परदशन पाहायला गेलो सगडी कडे दिव्यान चिया मारा लावलिया होतिया परदर्शनात खूप वेगवेग्रिया वस्तु होतिया आमी खेड़िनी भगितली मला एक बाहुली आवरली बाहुली खूप एटदार होती तीची कड़ फिरवली की आवाज एकू याईचा ट्रिंग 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 मलाव मजावाटली मी ती बाहुली विकत गेतली फिरता फिरता बाबान मी शेतीची ओजारेद दाखवली माहित्ती सांगितली परदर्शन पाहुन आम ही बाहर परलो ये तार ना अजोबा साथी ओशदे घेतली आमचिया गावाद परदर्शन भरले होते परदर्शन यानी क्या है बच्चो मैने भी बताया परदर्शन यानी नुमाईश आमचिया गावाद परदर्शन भरले होते यानि हमारे गाउं में नुमाईश लगी थी तियात विविद वस्तु होती है विविद यानि बच्चो मुख्तलिफ अलग अलग वस्तु यानि चीजे उस नुमाईश में मुख्तलिफ चीजे थी आमी संधियाकारी परदशन पाहाई लगे लो संध्याकारी यानी शाम में बच्चो हम शाम में नुमाईश को देखने के लिए गए सगडी कड़े दीवियान ची अमारा लाव लिया होता वहाँ पर नुमाईश में चारो तरफ चारो तरफ लाइटिंग लगी हुई थी जिसकी रोशनी पूरी नुमाईश में फैली हुई थी परदर्शनात खूब वेगवेगडिया वस्तु होती है परदर्शन यानी क्या बच्चो नुमाईश नुमाईश में बहुत सारी अलग-अलग चीजे थी आमी खेड़नी भगितली खेड़नी यानी खिलोने हमने खिलोने देखे मला एक बाहुली आवरली बाहुली यानी गुडिया बच्चो मुझे एक गुडिया पसंद आई बाहुली खूप एटदार होती गुडिया बहुत अच्छी थी तिछिकार फिरवली की आवज एक को याit चा ट्रींग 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 बच्चो उस गुडिया की चा भी घुमाते ही उसमें से ट्रींग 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 इस तरह से आवज आती थी मला मजा वाटली मुझे मजा आया नी ती बाहुली विकत गेत ली और मैंने वो बाहुली खरीद ली विकत गेत ली यानी खरीद ली फिरता फिरता बाबा नी शेती ची आउजारे दाखवली गुमते गुमते बाबा ने खेत के आउजार यानी खेत में इस्तेमाल होने वाले आउजार बताए दाखवली बताए माहिती सांगितली उनके बारे में मालूमाद दी माहिती यानी मालूमाद उन आउजार के बारे में मालूमाद दी परदर्शन पाहुन आमी बाहर पढ़ लो नुमाईश देखकर हम सब बाहर आ गए ये तान ना आजोबा साथी औशदे गेत ली और वापस आते टाइम आजोबा साथी आजोबा यानी दादा जान बच्चो आते लग दादा जान के लिए दवाई खरीदी और शदे यानी दवाई आते लग दादा जान के लिए दवाई खरीदी पाहा एका मरना देखो सुनू और बोलो यहाँ पर हमें नीचे कुछ लवज दिये गए है बच्चो हमें उन्हें देखना है और पढ़ना है हमारा पहला लवज है खेड़नी, बाहुली, एटदार, एकने, औजारे, औशदे, संधियाकार, मार, कर आप भी इस सबख को पढ़िए बच्चो फिर मिलेंगे अल्ला हाफिस